हे एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi RasoiBysjs। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर दो चम्मच सरसों का तेल है, आधा चम्मच सरसों दाना, आधा चम्मच जीरा है। इन दोनों को चटकने देते हैं थोड़ी देर तक। और तेल आप अपने जो भी तेल खाना पसंद करते हैं यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं सरसों का तेल ज़्यादातर यूज करती हूँ, इसलिए मैं सरसों का तेल ली हूँ। और यहाँ पर एक चम्मच चना दाल है, एक चौथाई चम्मच हींग है। सारे चीज़ को अच्छी तरह से भून लेंगे। और गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम है। एक प्याज बारीक कटी हुई, अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। एक गाजर है, इसको भी बारीक काटे हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि गाजर और प्याज बारीक बारीक ही काटना है, या तो गाजर को आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ग्रेट करके भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं गाजर का। यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भुनेंगे, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस जस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो बस इतना ही सब्जियों को पकाना है। और फ्रेंड्स, इसमें और भी अपने मनपसंद सब्जियां आप डाल सकते थे। और यहाँ पर एक कप चना दाल है, इसको भिगो दिए थे रात भर के लिए, तो रात भर भिगो कर रखे थे। सुबह मैं यह नाश्ता बना रही हूँ तो दाल अच्छी तरह से फूल गई है। तो मैं एक कप ली हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं जितनी आपको ज़रूरत हो। अब डालेंगे इसको एक मिक्सर जार में, क्योंकि इसको पीसना है हमें। और चार हरी मिर्च है, तो तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं, जितना भी तीखा आपको खाना पसंद हो। मेरे यहाँ थोड़ा सा तीखा चलता है, इसलिए मैं चार हरी मिर्च ली हूँ। इसको कट करके थोड़ा सा डालेंगे ताकि अच्छे से पिस जाएगा। और यहाँ पर एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा है, इसे थोड़ा सा ग्रेट कर लेंगे ताकि ग्रेट करने के बाद अच्छे से पिस जाएगा, नहीं तो कितना भी आप अच्छे से पीसिए थोड़ा बहुत रह ही जाता है, तो इसलिए इसको ग्रेट कर दिए हैं। और आठ से दस करी पत्ता है, करी पत्ता का टेस्ट बहुत अच्छा इसमें लगता है, तो ज़रूर आपके पास हो तो डालें, नहीं हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, स्किप कर सकते हैं। और इसको एकदम पीस लिए हैं एकदम बारीक, जैसा कि आप देख सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल करके पीसे हैं और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि इतना ही रखना है, बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें। तीन से चार टेबल स्पून पानी डाल देंगे, अच्छी तरह से दाल पिस जाएगी। अब इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
और थोड़ी देर तक इसको फेंटेंगे ताकि जो बैटर है एकदम फ्लफ़ी हो जाए और इसमें एयर भर जाए, ताकि जब हम नाश्ता बनाएं तो एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने। इसलिए तो तीन से चार मिनट तक इसको ज़रूर फेंटें। जब फेंट जाएगा तो इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो जाएगा और ये फ्लफ़ी हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से फेंट चुके हैं और एकदम फ्लफ़ी हो गया है बैटर। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और जो सब्जी भून कर रखे थे इसको भी यहीं पर इस्ते सॉरी ऐड कर देंगे। और ये पूरी तरीके से ठंडा हो गया है तो ठंडा करके ही ऐड करें। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है तो तीखा आप अपने हिसाब से रखिएगा। हरी मिर्च और लाल मिर्च में से कोई भी एक स्किप कर सकते हैं आप अगर तीखा पसंद ना हो तो। सारे चीज़ को अच्छी तरह से मिला दिए हैं। अब यहाँ पर डाले हैं एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा है और थोड़ा सा एक चम्मच पानी डाल करके इसको हल्के हाथ से एक ही डायरेक्शन में मिला देंगे। तो अच्छी तरह से मिला चुके हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर नाश्ते को बनाने के लिए एक लेंगे जाली का प्लेट, जाली वाला। अगर आपके पास जाली वाला प्लेट ना हो तो आप ले सकते हैं दूध ढकने वाली जो आती है नेट वाली जाली, उसे भी। और यहाँ पर छोटे छोटे मेरे पास मोल्ड थे तो इसी में नाश्ते को बनाएंगे। बाकी आप कटोरी में बना सकते हैं छोटी छोटी, अगर आपके पास कटोरियाँ हो तो, या छोटी कटोरी ना हो तो नॉर्मल कटोरी में भी आप बना सकते हैं इस नाश्ते को। कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप मोल्ड में ही बनाएं। मुझे थोड़ा सा दिखाना है इसलिए थोड़ा सा अलग कर रही हूँ कुछ आज, इसलिए। और दो दो चम्मच इसमें बैटर लें, बहुत ज़्यादा ऊपर तक ना भरें क्योंकि नाश्ता स्टीम होने के बाद और ऊपर से फूलेगा, इसलिए इस चीज़ का ध्यान दें कि थोड़ा कम ही रखें, बहुत ज़्यादा ऊपर तक ना भरें। और कटोरी को तेल से ग्रीस कर दिए हैं ताकि नाश्ता जो है स्टीम होने के बाद आसानी से निकल जाए, इसलिए। तो यहाँ पर सारी कटोरियाँ अरेंज हो गई हैं। अब इसको रखते हैं, चलते हैं गैस के साइड स्टीम होने के लिए। तो पानी पहले से बॉईल होने के लिए रख दिए थे। पानी में बॉईल आने के बाद ही आप इस नाश्ते को रखें और ढक करके इसको 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर स्टीम होने देंगे। 10 से 12 मिनट में आसानी से ये अच्छे से स्टीम हो जाता है। जब तक ये स्टीम हो रहा है तब तक एक दूसरा तरीका आपको बताती हूँ। इस तरीके से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो फ्राई पैन तो लगभग सबके घरों में होता है, तो एक लें फ्राई पैन और उसमें डालें एक चम्मच घी।
मैं घी डाली हूँ, आप यहाँ पर तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि मैं बताई हूँ कि थोड़ा हेल्दी बना रही हूँ इसलिए। और दो से तीन चम्मच बैटर इसमें डाल करके इसको ढक कर लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट छोड़ दें। चार से पाँच मिनट में एक साइड आसानी से सिक जाएगा। ऊपर से फिर थोड़ा सा घी डाल देंगे ताकि जब हम पलटी करें इसके तो दूसरे साइड भी अच्छी तरह से ये पक जाए नाश्ता इसलिए। और इसको पलट देंगे, आसानी से पलट जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कोई ज़रूरी नहीं है कि मोल्ड और हाई फाई बर्तन में ही आप नाश्ता बनाएं, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं या तवे पर भी चीले की तरह बना सकते हैं, पैनकेक की तरह बना सकते हैं तवे पर। तो एक नाश्ता यहाँ पर हो चुका है, अब दूसरा बनाने चलते हैं। तो इसमें भी थोड़ा सा तेल डाल करके इसे भी इसी प्रकार से बना लेंगे। इसे भी ढक करके रख दिए हैं। अब पलट देंगे, लेकिन पलटने के बाद फिर ढकना नहीं है। और गैस का फ्लेम याद रहे कि लो रखना है, हाई या मीडियम नहीं रखना है। और दोनों नाश्ता फ्रेंड्स तैयार हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बना है, टेस्ट में कोई कमी नहीं होगी। आप इस तरीके से भी बना करके खा सकते हैं। ये वाला थोड़ा बड़ा बड़ा बनता है तो और बढ़िया रहता है और थोड़ा फ्राई भी हो जाता है। तो आप किसी भी तरीके से जो भी तरीका आपको पसंद हो बना सकते हैं। और तोड़कर आपको दिखा रही हूँ कि कितना अंदर से सॉफ्ट और जालीदार ये नाश्ता बना हुआ है। तो एक बार इसको ज़रूर आप ट्राई करिएगा। इसे मीठी चटनी या तीखी चटनी किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और इधर ये वाला नाश्ता भी स्टीम हो गया है, ऊपर से क्रैक्स है, आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब कि नाश्ता अच्छी तरह से स्टीम हो गया है। तो इसको चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्रैक्स दिखे तो समझिए कि नाश्ता स्टीम हो चुका है। और कितनी आसानी से निकल जा रहा है फ्रेंड्स इससे, और बहुत ही जालीदार बना हुआ है और बहुत ही मज़े का। अगर आप डाइट पर्सन हैं तो इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि यह नाश्ता बिना तेल का बना हुआ है तो हेल्दी के साथ साथ ये टेस्टी भी है। तो टेस्टी और हेल्दी दोनों है। और इसको तोड़ कर दिखा रही हूँ कि कितना स्पॉन्जी ये नाश्ता बना हुआ है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है फ्रेंड्स। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।